हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आप सबके लिए मैं लेकर आ गया हूं क्लास टेंथ का गणित का एक काफ़ी important question, और यह क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में चार मार्क में फिक्स से आएगा ही आएगा। कभी-कभी यह क्वेश्चन दो मार्क में भी आ जाता है और निश्चित है हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आना ही आना है। आप अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर निकाल कर देख सकते हो, हर एक साल यह क्वेश्चन आया हुआ है। क्वेश्चन क्या है कि निम्नांकित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। देखो, बहुलक ज्ञात करने को, माध्य ज्ञात करने को और माध्यिका तीनों काफी इंपॉर्टेंट है, तीनों निश्चित होता है, हर साल आप लोग के Board exam में आता है। तो चलो इस वीडियो में मैं आपको बहुलक निकालना बता देता हूं कि ये दिए गए आंकड़ों का बहुलक कैसे हम निकालेंगे। देखो, वर्ग अंतराल दिया है और बारंबारताएं दे दिया है इसका, हमें इससे बहुलक ज्ञात करना है। कैसे करेंगे? सेम आपके एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा कि निम्नांकित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए और आपका यहाँ पे वर्ग अंतराल दे देगा और यहाँ पे बारंबारता दे देगा। कैसे करना है चलो मैं आपको एकदम डिटेल में बताता हूँ। बाकी कहूँगा चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो देखो, इस क्वेश्चन को करने के लिए एक डायरेक्ट फार्मूला यूज होता है बहुलक का, मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे देखो फार्मूला क्या है, आपको फार्मूला याद होना चाहिए भाई, तभी इस क्वेश्चन को आप कर पाओगे। फार्मूला होता है बहुलक बराबर, ठीक है, फार्मूला क्या होता है, बहुलक बराबर एल प्लस, ठीक है, क्या होता है एल प्लस आपका F one minus F naught, ठीक है, F one minus F naught या एफ जीरो भी इसको बोल सकते हो, बट्टे में, ठीक है, बट्टे में क्या होता है two F one, two F one minus F naught, या इसको एफ नॉट को आप एफ जीरो भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस एफ टू, क्लियर। और इसका पूरे कोष्ठ में कर दो और यहाँ पे गुणे एच होता है। अब ये एच क्या होता है अभी मैं आपको बताऊंगा, ये सारी सारी चीज़ें क्या होती हैं, पहले आप इस फार्मूले को अच्छे से समझ लो। फार्मूला क्या होगा बहुलक का, वो होगा L plus F one minus F zero बट्टे में two F one minus F zero minus F two और गुणे एच। अब देखो ये जो एफ वन होता है यह क्या होता है और एफ जीरो क्या होता है, मैं आपको यहाँ आकर समझाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो ये आपका देखो वर्ग अंतराल दिया है और बारंबारता दिया है, तो इसमें खोजो किसकी बारंबारता अधिक है, ठीक है। तो यहाँ खोजोगे तो जीरो से दस तक वो जो वर्ग अंतराल है उसकी सात है, दस से बीस तक चौदह, बीस से तीस तक की तेरह, तेरह से चालीस तक की बारंबारता बारह, इसकी बीस और इसकी ग्यारह, इसकी पंद्रह और इसकी आठ। तो इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि जो वर्ग चालीस पचास है, ठीक है, इसकी बारंबारता सबसे अधिक है बीस बार, तो इसलिए आपका ये आपका वर्ग अंतराल हो जाएगा, ठीक है, इसलिए ये वर्ग अंतराल आपका हो जाएगा। क्लियर है, आपको समझ में आ गया कैसे आपको वर्ग अंतराल खोजना है। तो लिखोगे यहाँ पे इसका हल लिखोगे और ऐसे ही करोगे। कैसे, देखो आप लिखोगे यहाँ पे कि वर्ग अंतराल या वर्ग ऐसे लिख दो कि वर्ग चालीस पचास की, चालीस पचास की आवृत्ति, आवृत्ति, ठीक है, आवृत्ति सबसे अधिक है, ठीक है, सबसे अधिक है या सबसे अधिक बार, सबसे अधिक 20 बार हुई है। ठीक है, हमने देख लिया, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा। आगे लिखोगे इसलिए, इसलिए बहुलक वर्ग, बहुलक वर्ग चालीस पचास होगा। ठीक है, चालीस पचास होगा। तो बहुलक वर्ग हमने मालूम कर लिया, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके आगे क्या करना है, इसके आगे अब देखो बहुलक वर्ग हमें मालूम चल गया चालीस पचास, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि इसलिए बहुलक वर्ग की माप, ठीक है, बहुलक वर्ग की माप बराबर। अब बहुलक वर्ग की माप कैसे निकालते हैं, आपने ये माध्यिका निका, माध्यिकाएं निकालना मतलब सीखा होगा तो उसमें सीखा होगा, जो एच होता है वही बहुलक वर्ग की माप होता है। ये उच्च सीमा जो मतलब बहुलक वर्ग होता है उसकी उच्च सीमा में से हम निम्न सीमा घटा देते हैं। तो उच्च सीमा क्या है, पचास है, उसमें से निम्न सीमा यानी चालीस को घटाएंगे तो हम लोग का वही दस होगा। तो ये क्वेश्चन में लिख लेता हूँ एच बराबर बहुलक वर्ग की माप एच बराबर वो क्या हो जाएगा पचास माइनस चालीस बराबर दस। ठीक है, अब तो हमें एच निकल गया, अब हमें एफ वन निकालना है। अब इसमें एफ वन क्या होता है भाई, देखो यहाँ पे हमें यहाँ पे एफ वन निकालना है, एफ जीरो निकालना है, क्योंकि एफ वन एफ जीरो यहाँ पे है, और एफ टू निकालना है। तो एफ वन क्या हो गया, तो ये बहुलक वर्ग की बारंबारता, जो बहुलक वर्ग है जैसे हम लोग का चालीस पचास बहुलक वर्ग है, तो इसकी बारंबारता कितनी है, तो बीस है। तो यही हम लोग का बहुलक वर्ग की बारंबारता हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि बहुलक वर्ग की बारंबारता, ठीक है, बहुलक वर्ग की बारंबारता, बारंबारता, और कोष्ठ में लिख दो एफ वन बराबर, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ये आपका बीस हो जाएगा। बहुलक वर्ग चालीस पचास है तो इसकी बारंबारता ये बीस दी हुई है। क्लियर। उसके बाद लिखोगे यहाँ पे, अब ये तो हम लोग का एफ वन हो गया, अब एफ जीरो और एफ टू का हमें मान ज्ञात करना है, क्योंकि यहाँ दोनों फार्मूले में है, एफ जीरो और एफ टू भी है। ठीक, तो चलो एफ जीरो, अब एफ जीरो क्या है, तो बहुलक वर्ग से पहले वाला वर्ग, ठीक है, की बारंबारता है, और एफ टू क्या है, बहुलक वर्ग से बाद वाले वर्ग की बारंबारता है। क्लियर। तो ये जीरो, ये एक और ये दो। अब देखो यहाँ पे आप लिखोगे कि बहुलक वर्ग से पहले वाले, पहले वाले वर्ग की बारंबारता, इसको एफ जीरो से प्रदर्शित करते हैं या एफ नॉट भी बोलते हैं, और वो बराबर क्या हो जाएगा, अब देखो बहुलक वर्ग चालीस पचास से इससे पहले वाले वर्ग यानी ये है हम लोग का तीस चालीस, इसकी बारंबारता कितनी है भाई, बारह है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे बारह। क्लियर है भाई, इतना समझ में आ गया। अब देखो उसके बाद बहुलक वर्ग से बाद वाले वर्ग की बारंबारता, यहाँ पे लिख दोगे कि बहुलक वर्ग से बाद वाले बाद वाले वर्ग की बारंबारता, वर्ग की बारंबारता, और वो उसको किससे डिनोट करेंगे, एफ टू से, ठीक। जो ये बहुलक वर्ग हो गया, इससे बाद वाला वर्ग ये हो गया और इसकी बारंबारता ग्यारह है, तो यहाँ पे आप ग्यारह लिख दो, इसको एफ टू से डिनोट करेंगे और ये ग्यारह, ठीक। सारी चीज़ें अब हमें मालूम चल गई जो हमें फार्मूला में दिया था। अब कहो कि ये एल नहीं मालूम चला है, भाई एल हमें मालूम चल गया है। देखो यहाँ पे जो बहुलक वर्ग होता है ना, उसकी जो निम्न सीमा होती है वही एल होता है, तो ये चालीस यहाँ पे एल है, तो यहाँ पे लिख सकते हो कि बहुलक वर्ग की, आ, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा कोश में लिख दो कि एल बराबर चालीस, ऐसे लिख भी सकते हो, ठीक। अब सीधे सीधे अब सारी चीज़ें मालूम चल गई आपको। अब आप डायरेक्ट यहाँ पे फार्मूला फार्मूला लगा दो, क्या, बहुलक बराबर, बहुलक बराबर जो भी फार्मूला होता है एल, ठीक है, plus F one minus F zero upon में टू एफ वन, ठीक है, two F one minus F zero minus F two, ये पूरा कोष्ठ में और गुणे एच। अब जो भी मान है उसको रख दो और इसको हल कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलो इसको रखते हैं और हल करते हैं। एल का मान हम लोग का चालीस भाई, तो चालीस रख लेते हैं, प्लस अब देखो F one minus F zero, F one का मान हम लोग का क्या है भाई, हमने यहाँ पे मालूम किया था एफ वन का मान बीस है और उसके बाद एफ जीरो का मान हम लोग का बारह है, तो बीस माइनस बारह हो जाएगा, बीस माइनस बारह और बट्टे में अब देखो टू एफ वन, टू गुणे एफ वन, एफ वन का मान क्या है बीस, तो बीस और minus F zero, F zero का मान यहाँ पे बारह है तो बारह, ठीक है, और minus F two, minus F two का मान हम लोग का ग्यारह है तो ग्यारह, ठीक, और गुणे हम लोग का एच है, तो एच मीन्स यहाँ पे हमने निकाला था एच का मान कितना था, दस था, ठीक, बहुलक वर्ग की माप दस, तो यहाँ पे हम लोग दस रख देंगे। अब इसी को हम लोग हल कर देंगे, हल कर देंगे तो हम लोग का मान निकल कर आ जाएगा। चलो इसको अब हम लोग हल करते हैं भाई, सिंपल सा। देखो बराबर ये चालीस का चालीस और प्लस इस कोष्ट को हल करते हैं, आ, हम लोग का बीस में से बारह जाएगा तो हम लोग का आठ बच जाएगा भाई, ये ऊपर हो गया हम लोग का आठ, और नीचे देखो ये बीस दूना का चालीस हो गया और चालीस माइनस इस दोनों को जोड़ते हैं तो ये आपका ग्यारह और तेरह कितना हो जाएगा, तेईस ना, हाँ, हाँ दो एक तीन और एक एक दो तेईस हो जाएगा, और गुणे ये दस हम लोग का उसी तरह भी रहेगा। अब देखो बराबर ये क्या हो जाएगा चालीस प्लस ये देखो चालीस में से हम लोग का तेईस जाएगा तो कितना बचेगा भाई, दस में से आ, तीन गया सात और आ, यहाँ पे तीन दो एक सत्रह यानी बचेगा, तो ये आठ बटा सत्रह हो जाएगा और दस से ऊपर गुणा होगा तो अस्सी बटा इसका मतलब कि सत्रह हो जाएगा, अस्सी बटा सत्रह मतलब इसको हल करोगे ये नीचे आपका कितना हो जाएगा सत्रह और फिर ये दस ऊपर गुणा हो जाएगा तो अस्सी, आठ दहा में अस्सी हो जाएगा, तो कुछ इस प्रकार हो जाएगा। अब देखो इसको हल करो तो चालीस और प्लस इसको आप हल करो मतलब सत्रह से भाग दो, तो इसको रुक जाओ मैं यहाँ कैलकुलेटर का यूज कर लेता हूँ, अस्सी भागे सत्रह। चलो ओके, तो इसको आप यूज करोगे, आ, मतलब इसको आप हल करोगे तो ये चार दशमलव सात के बराबर आएगा। क्लियर, आप भाग देते रहना। तो इसको सिंपल से आप जोड़ दो, चौवालीस दशमलव ये सात हो जाएगा और अंत में ये जो आ गया यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ऐसे करना है। देखो इतना सा सवाल है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मतलब इसमें कोई लफड़ा नहीं है। और इसका आपको एग्जाम में कितना फोर मार्क मिलेगा भाई, चार मार्क मिलेगा। इसमें क्या था भाई, केवल ये फार्मूला जानते हो और F one F F zero और टू एफ वन और एच और एल ये निकालना जानते हो, इसमें तो आसानी से ये सवाल हो सकता है। तो ये आपका सवाल चार मार्क आपको आपके एग्जाम में देकर जाएगा। बहुत वेरी वेरी important question है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको अच्छे से समझ लेना। और इसके आधार पे अब कोई भी सवाल आए तो मैं आशा करता हूँ आप कर लोगे। आपको केवल सबसे पहले कि मतलब देखना है कि वर्ग अंतराल जो है इसमें किसकी बारंबारता अधिक है, जिसकी बारंबारता अधिक होगी तो वही आपका क्या होगा, वर्ग अंतराल होगा। क्लियर। और वर्ग अंतराल में ये पहला वाला निम्न सीमा और दूसरा वाला उच्च सीमा हो जाएगा। तो यहाँ से एच का मान ज्ञात कर सकते हो, उच्च सीमा से निम्न सीमा घटाकर, ठीक है। और ये आपका एफ वन हो जाएगा और उससे पहले वाले वर्ग यानी जो भी हम लोग का बहुलक वर्ग निकला है उससे पहले वाले वर्ग की जो बारंबारता है वो एफ जीरो हो जाएगी और जो भी वर्ग अंतराल हम लोग का आया है उससे बाद वाले वर्ग की जो बारंबारता है वो एफ टू हो जाएगी। सारी चीज़ें मालूम चल गई और हमें वर्ग अंतराल मालूम ही चल जाएगा तो उसमें से जो पहला वाला होगा वो निम्न सीमा एल होगा। अब यहाँ पे सिंपल बहुलक का जब फार्मूला होता है एल बराबर सॉरी बहुलक बराबर L plus F one minus F zero बट्टे में two F one minus F zero minus F two गुणे एच, इस पे सारी चीज़ें रख कर जो भी मान आया है और आप हल कर दो। हल करने के बाद वही अंत में आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे आपको बहुलक ज्ञात करना होता है। क्लियर है? आशा करता हूँ आपको आ, समझ में आ गया होगा आ, सारी चीज़ें। बाकी कहूँगा अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा लेना और साथ ही हमारी ऐप है U P M S P study कर कर इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, आपके स्टडी में काफ़ी हेल्प करेगी। और आप यहाँ पे अगर हमारा हमारा लक्ष्य है ज्वाइन करना चाहते हो तो वो भी ज्वाइन कर सकते हो भाई। मात्र आपको अभी ऑफर में एक सौ निन्यानवे रुपये में पूरा आपका प्रीवियस ईयर पेपर का सॉल्यूशन सातों सातों सेटों का मिल जाएगा। बोर्ड द्वारा जो जारी मॉडल पेपर है उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा और मैं अपनी तरफ से मॉडल पेपर बना रहा हूँ उसका भी सॉल्यूशन मिल जाएगा। यहाँ पे वीडियो के साथ ध्यान देना, आपको पीडीएफ भी मिलेगा, ठीक है। तो आप ज्वाइन ज्वाइन करना चाहते हो तो इस ऐप पे लक्ष्य बैच ज्वाइन कर सकते हो, नहीं तो फ्री में भी यहाँ पढ़ सकते हो। बहुत सारी स्टडी मटेरियल आप सबके लिए है। तो ये रहा हम लोग का क्वेश्चन। आशा करता हूँ आपको क्लियर हो गई होगी सारी चीज़ें, सारी बातें। तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे इसी प्रकार की किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.